हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे आपकी बेटी योजना के बारे में। तो ये अपनी समस्त बहनों और बेटियों के लिए काफ़ी अच्छी योजना है, जो कि राजस्थान सरकार की योजना है। तो इसमें आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, किसके लिए ये योजना लागू होती है, उन सभी की डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ और पूरे वीडियो को ज़रूर देखिए दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं इस योजना का संक्षिप्त विवरण के बारे में। तो योजना राजकीय विद्यालयों में कक्षा एक से बारह में अध्ययनरत प्रथम वरीयता बोले तो फर्स्ट डिवीज़न आने वाली बालिकाओं के लिए, जो कि गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले मतलब बीपीएल परिवार की है तथा जिनके माता-पिता दोनों अथवा एक का निधन हो गया है को लाभान्वित किया गया है। कक्षा एक से आठ में ऐसी पात्र अध्ययनरत बालिकाओं को ग्यारह सौ रुपये प्रतिवर्ष और नौ से बारह में अध्ययनरत बालिकाओं को पंद्रह सौ रुपये प्रतिवर्ष आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। मतलब आपकी अगर बहन और बेटी एक से आठवीं कक्षा में है और उसके माता या पिता में से किसी एक की निधन हो गया है और वह लड़की हर एग्ज़ाम के अंदर प्रथम वरीयता बोले तो फर्स्ट डिवीज़न प्राप्त करती है, मतलब साठ परसेंट से अगर ऊपर प्रदान करती है, प्राप्त करती है, तो वह इस योजना की हकदार है और उसे एक से आठवीं कक्षा तक प्रत्येक साल ग्यारह सौ रुपये की राशि दी जाएगी और नौ से बारह में जब वह अध्ययन करेगी तो उसे पंद्रह सौ रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी प्रतिवर्ष। और ये योजना भारत सरकार ने 2004-2005 ईस्वी में शुरू की थी। अब नेक्स्ट बात करते हैं इसकी पात्रता के बारे में और इसे आप कैसे आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं, राजकीय विद्यालय में पढ़ना पड़ेगा बालिका को एक से बारहवीं कक्षा में और प्रथम वरीयता आने वाली महिलाओं को और गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली बोले तो बीपीएल परिवारों के लिए ये योजना है। आवेदन कैसे करना है दोस्तों? आवेदन संस्था प्रधान के माध्यम से नियंत्रण जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक या माध्यमिक को आवेदन करना है। मतलब जो आपकी जिस स्कूल में आप पढ़ते हो वहाँ का जो संस्था प्रधान है उसके माध्यम से आवेदन करना है दोस्तों। तो इस प्रकार से आप आवेदन कर दोगे दोस्तों। और इसके अंदर कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए उनके बारे में भी बात कर लेते हैं दोस्तों। तो इसमें आपको एक बीपीएल कार्ड नंबर चाहिए जो कि आपके बीपीएल का जो कार्ड है उस पर मिल जाएगा। देन उसके बाद में माता-पिता दोनों अथवा एक के निधन का प्रमाण पत्र चाहिए और इसके अलावा नियमित अध्ययनरत प्रमाण पत्र एवं पूर्व कक्षा की अंक तालिका, छात्रा की दो फोटो। ये अपने को पांच जो डॉक्यूमेंट्स बताए हैं ये सभी चाहिएंगे। बीपीएल कार्ड का नंबर चाहिएगा, माता पिता में से किसी का निधन प्रदान प्रमाण पत्र चाहिएगा, नियमित अध्ययनरत प्रमाण पत्र चाहिएगा, पूर्व कक्षा की अंक तालिका चाहिएगी और छात्रा की दो फोटो चाहिएगी। ये पांचों डॉक्यूमेंट्स अपने को संस्था प्रधान को सबमिट करने पड़ेंगे। और इसमें जैसे अगर आप अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो इसमें संबंधित ज़िले का जिला शिक्षा अधिकारी एवं उप सचिव बालिका शिक्षा फाउंडेशन झालाना डूंगरी जयपुर में आप संपर्क कर सकते हो। और अगर आपको शिकायत करनी है और अगर आपने अप्लाई कर दिया है और आपको इस सुविधा का लाभ नहीं मिल रहा है तो संबंधित जिला एवं का जो जन अभाव अभियोग निराकरण विभाग है वहाँ पर आप इसकी शिकायत भी कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आएगा, जो कि आपकी बेटी योजना से संबंधित था। अगर आप डेली इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो study read out channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। और इस वीडियो को अपने उन सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कर दीजिए जो कि इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you दोस्तों।